What's up my YouTube family, welcome back to my channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक कफ सिरप के बारे में जिसका कंपोजिशन है Ambroxol hydrochloride, Terbutaline sulphate and guaifenesin और इसकी यूजेस, बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट्स, ये सारे चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। I hope guys आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, चैनल पर नए आए हो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे भी इसी तरह हेल्पफुल वीडियो आपको मिलता रहे। तो गाइज ये जो कॉम्बिनेशन है एम्ब्रोक्सिल, गुआइफेनेसिन और टर्ब्यूटालिन, इसका गाइज जो यूज है, मेन यूज इसको, इसका गाइज इसको कफ में यूज किया जाता है, कफ की ट्रीटमेंट में इसका यूज किया जाता है और ये कफ सिरप है गाइज। तो गाइज जो यहाँ पे एम्ब्रोक्सल है ये एक गाइज म्यूकोलाइटिक है जो कि म्यूकोस को थिन करता है और लूजन करता है, जिसके वजह से जो कफ है कफ आउट करने में इजी होता है। और जो गुआइफेनेसिन है ये गाइज एक एक्सपेक्टोरेंट है। ये कैसे काम करता है गाइज? ये गाइज जो एयरवेज की सिक्रेशन होता है, एयरवे की सिक्रेशन, उसकी स्टिकीनेस को ये कम करता है और जिसके वजह से ये हेल्प करता है उसको रिमो उसकी रिमूवल में ये हेल्प करता है एयरवेज से। और उसके साथ साथ इसमें है गाइज टर्ब्यूटालिन सल्फेट, और जो एक ब्रोंकोडायलेटर है जो गाइज रिलैक्स करता है एयरवेज की जो मसल होता है गाइज उसको ये रिलैक्स करता है और जो एयरवेज है उसको ये वाइडन करता है। तो गाइज ये जो तीनों कॉम्बिनेशन है मेडिसिन, ये तीन तीनों कॉम्बिनेशन गाइज ये आपको मदद करता है आपकी ब्रीदिंग को ईजियर करने में ये मदद करता है। और उसके साथ साथ आपकी कफ को भी ये ठीक करता है और कफिंग को ये ठीक करता है और आपकी म्यूकस है उसको लूजन करता है, उसको थिन करता है, जिसके वजह से ये इजीली कफ के थ्रू आउट होता है। तो तो गाइज ये जो मेडिसिन है ये आपकी जो थिक म्यूकस है उसको लूजन करता है, थिन करता है, जिसके वजह से उसकी इजीली वो आपकी कफ के थ्रू वो आउट हो सके और उसके साथ साथ आपकी ब्रीदिंग को भी ईजियर करता है। तो गाइज बात करते हैं अब ये मेडिसिन की साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो गाइज ये जो मेडिसिन है इसका गाइज साइड इफ़ेक्ट जो है, कॉमन साइड इफ़ेक्ट वो है nausea, diarrhoea, vomiting, dizziness, headache. तो इसका कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। और तो गाइज ये मेडिसिन आपकी कफ से आपको रिलीफ देता है, उसके साथ साथ आपकी कफिंग को ईजियर करता है और जो फ्रिक्वेंसी है आपकी कफिंग की उसको ये रिड्यूस करता है और आपकी ब्रीथिंग को भी ये ईजियर करता है। और गाइज कुछ सावधानियों को आपको ध्यान में रखना होगा, कुछ प्रिकॉशंस को आपको फॉलो करना होगा, जैसे कि अगर आपको ये मेडिसिन से एलर्जी होता है तो इसको यूज करने से पहले आप डॉक्टर को ज़रूर बताइए। और patients with heart problem, liver problem, kidney disease, stomach ulcer, high blood pressure, thyroid disorders और इन्फ्लामेशन ऑफ एयर पैसेजेस, और आपकी अगर लंग डिसऑर्डर है या अगर आपको डायबिटीज़ वगैरह की प्रॉब्लम है या अदर कुछ सीरियस मेडिकल प्रॉब्लम है तो इसको यूज करने से पहले आप डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म कीजिए। या कोई प्रेग्नेंट लेडी है या अपने बच्चों को कोई लेडी ब्रेस्ट फीडिंग वगैरह कर रहे हैं तो भी ये मेडिसिन को यूज करने से पहले आप डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर कीजिए। अगर आपको पहले अदर कुछ सीरियस मेडिकल प्रॉब्लम भी है वो भी आप डॉक्टर को बताइए इसको यूज करने से पहले। और हमेशा ही गाइज डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें किसी भी मेडिसिन को यूज करने से पहले, और ये मेडिसिन को भी यूज करने से पहले आपको आपकी डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना चाहिए। विदाउट डॉक्टर के एडवाइस या कंसल्टेशन ये मेडिसिन का यूज आप ना करें। तो ये था छोटा वीडियो गाइज ये मेडिसिन के बारे में। ये गाइज ये जो सिरप है ये रिलीफ देता है कफ से, आपकी म्यूकस जो थिक म्यूकस होता है उसको लूज, लूज, लूजनिंग करके आपकी जो कफिंग है उसको ईजियर करता है और आपकी जो फ्रीक्वेंसी है कफिंग का उसको ये रिड्यूस करता है, आपकी ब्रीथिंग को ईजियर करता है। तो गाइज ये छोटा वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, या मैंने कुछ गलत बोला है वो भी मेरे को आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है वीडियो को जरूर से लाइक करें, चैनल पर नए आए हो सब्सक्राइब जरूर करें। Take care.